नमस्कार दोस्तों, आज हम वायरल के संबंधित बुखार के बारे में Mahasudarshan Ghan Vati के बारे में बात शेयर करेंगे। ये बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन है। इसको आयुर्वेद में 45 जड़ी बूटियों से मिलकर बनाया जाता है। इसके मुख्य घटक हैं आंवला, गिलोय, चिरायता, अदरक, नीम, हरितकी, काली मिर्च, कालमेघ आदि प्रमुख मुख्य घटक हैं। ये बुखार के संबंधित में जैसे मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू, टाइफाइड आदि में बहुत ही कारगर औषध है। इसके प्रयोग करने से हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इसमें एंटीवायरल, एंटीऑक्सीडेंट आदि गुण होते हैं। बुखार गलत खान पान के कारण होता है। जब शरीर में कब्ज की शिकायत बनी रहती है तो बुखार आने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। Mahasudarshan Ghan Vati आंतों को सफाई करने में भी बहुत कारगर है। ये मेडिसिन लीवर और स्प्लीन में अच्छा कार्य करती है। ये ब्लड को प्यूरिफाई करती है और साथ में शरीर से टॉक्सिन को बाहर निकालने में मदद करती है। ये बटी बदन दर्द, सिर दर्द अब में बहुत ही लाभदायक है। ये यूरिन इन्फेक्शन के कारण होने वाली पेशाब के जलन में भी बहुत लाभदायक है। Mahasudarshan Ghan Vati के प्रयोग से पसीने की मात्रा बढ़ जाती है और शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है और साथ ही वायरस संक्रमण के कारण होने वाले बुखार को ठीक करने में भी मदद करती है। ये पेशेंट के लिए बहुत ही लाभदायक है। यदि पेशेंट के ब्लड में प्लेटलेट की संख्या कम हो गई है तो पपीते के पत्ते का रस, आंवले का रस, भूमि आंवला का रस, काली मिर्च चारों को मिलाकर के प्रयोग करना चाहिए, जिससे बुखार में प्लेटलेट की संख्या बढ़ जाती है। अब रोगी के पथ्य के बारे में जान लेते हैं। इसमें मूंग की दाल, हल्का परवल, लौकी आदि सब्जियों का सेवन करना चाहिए। इसमें भारी भोजन, गरिष्ठ भोजन आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। पानी की मात्रा अधिक होनी चाहिए, जिससे पेशाब के द्वारा टॉक्सिन बाहर निकलते रहेंगे और शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है। इसके दवा के डोजेज के बारे में बात कर लेते हैं। बड़ों के लिए 1 से 2 गोली दिन में 3 बार गर्म पानी के साथ। दवाएं चिकित्सक के परामर्श के अनुसार लेनी चाहिए। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आयुर्वेद अपनाएं, योग करें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।